दुनिया में शक्तिसाली इंसान कोन होते है जो अपने शरीर से तगड़े हो या वो पहलवान जो दो आदमियों को अकेले ही कुस्ति जीद जाए नहीं शक्तिसाली इंसान वह होते है जो अपने क्रोध पे काबू कर सकते है जिसका अपनी लालसा पे कंट्रोल कर सके अपनी आदत यानि इंद्रियों को काबू कर सके नहीं तो कोई भी बुद्धिवान आदमी शनभर में किसी को क्रोध में डालके उसे संकट में डाल कर अपना हेतु पूरा कर सकता है इसलिए शक्तिसाली इंसान वही होता है जिसे अपने क्रोध पर काबो होता है इसी क्रोध पर आज हम एक पपुलर कहानी सुनेंगे समराठ शिकंदर और सादुजी की मैं आप सबका दोस्त हरिकेश टाकोड़े और आप देख रहे है मेरा चैनल हरिकेश टाकोड़े ओपिशियल इस चैनल पे ऐसी धेरो सारी अच्छी कहानिया आती रहती है इसलिए आप आज मेरे चैनल पे पहली बार आये है तो ऐसे ही धेरो कहानिया सुनने के लिए चाइनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर कीजिए चलो कहानी शुरू करते हैं सिकंदर महान ने अपने रनक अउशले से ग्रीस इजीप्ट समेट उत्तर भारत तक अपना सामराज्य स्थापित कर लिया था सालों से युद्ध करती सिकंदर की सेना बहुत ठक चुकी थी और अब वो अपने परिवारों के पास वापस लोडना चाती थी सिकंदर को भी अपने सहिनिकों की इच्छा का सनमान करना पड़ा और उसने भी भारत से लोटने का मन बना लिया पर जाने से पहले वो किसी न्यानी विक्ति को अपने साथ ले जाना चाता था स्थानिय लोगों से पुछने पर उसे एक पहुचे हुए बाबा के बारे में पता चला जो कुछ दूरी पर स्थीत एक नगर में रहते थे सिकंदर दल बल के साथ वहां पहुचा बाबा निवस्तर एक पेट के नीचे ध्यान लगा कर बैठे थे सिकंदर उनके ध्यान से बाहर आने का इंतजार करने लगा कुछ देर बाद बाबा ध्यान से बाहर निकले और उनके आखे खोलते ही सहिनिक सिकंदर महान सिकंदर महान के नारे लगाने लगे बाबा अपने स्थान पर बैठे उनने ऐसा करते देख मुश्कारा रहे थे सिकंदर उनके सामने आया और बुला मैं आपको अपने देश ले जाना चाहता हूँ चलिए हमारे साथ चलने के लिए तयार हो जाईए बाबा बोले मैं तो यही ठीक हूँ मैं यहां से कही नहीं जाना चाहता मैं जो चाहता हूँ सब यही उपलब्द है तुम्हें जहां जाना है चले जाओ एक मामूली से संतका यह जवाब सुनकर सिकंदर के सहिनिक भड़क उठे भला इतने बड़े राजा को कोई मना कैसे कर सकता था सिकंदर ने सहिनिक को शान्त करते हुए बाबा से कहा मैं ना सुनने का आदी नहीं हूँ आपको मेरे साथ चलना ही होगा बाबा बिना घबरा है होए बोले यह मेरा जिवन है और मैं ही इसका फैस्ला कर सकता हूँ कि मुझे कहा जाना है और कहा नहीं यह सुन सिकंदर गुस्से से लाल हो गया उसने फोरन अपनी तलवाल निकाली और बाबा के गले से सटा दी अब क्या बोलते हो मेरे साथ चलोगे या मोट को गले लगाना चाहोगे बाबा अब भी शांत थे मैं तो कही नहीं जा रहा अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो मार दो पर आज के बाद से कभी अपने नाम के साथ महान शब्द का प्रयोग मत करना क्यूकि तुमारे अंदर महान होने जैसी कोई बात ही नहीं तुम तो मेरे गुलाम के भी गुलाम हो सिकंदर अब भी और भी कुरोधित हो उठा भला तुनिया जितने वाले इतने बड़ा योद्धा का एक निर्वल निवस्तर वेक्ति अपने गुलाम का भी गुलाम कैसे कह सकता था तुम्हारा मतलब क्या है सिकंदर कुरोधित होए होए बुला बाबा बोले क्रोध मेरा गुलाम है मैं जब तक नहीं चाहता मुझे क्रोध नहीं आता लेकिन तुम अपने क्रोध के गुलाम हो तुमने बहुत से योद्धाओं को पराजित किया पर अपने क्रोध से नहीं जित पाए वो जब चाहता है तुम्हारे उपर सवार हो जाता है तो बताओ होये ना तुम मेरे गुलाम के गुलाम सिकंदर बाबा की बाते सुनकर स्थब धरा गया वो उनके सामने नतमस्तक हो गया और अपने सहीनों को के साथ वापस लोड़ गया इस कहाने से हमें क्या शिक्षा मिलती है मित्रो हम जितना बार गुसा होते है उतनी बार हमारे शरीर में एसिड बनता है क्या हम यह नहीं जानते कि एसिड जिस बरतन में होता है उसे नश्ट कर देता है सची तो है गुसे का सबसे बड़ा सिकार खुद गुसा करने वाला ही होता है आईए ऐसी प्रेड़नासपत कहानियों से सीख लेते हुए हम अपने गुसे को काबू में करने का प्रयास करें और ऐसी ही एक कहानी सुनने और पढ़ने के लिए इस चैनल को प्रीज सस्क्राइब कीजिए और हमारे समों में सम्मिलत हो जाए